शिंदे फडणवीस सरकार टिकेगा? एक ज्योतिषीय विश्लेषण। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। व्यक्ति और वल्ली इस श्रृंखला में आज हम महाराष्ट्र के अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर ज्योतिषीय दृष्टिकोण से वार्तालाप करने वाले हैं। वह विषय है कि क्या शिंदे फडणवीस सरकार टिकेगा? नवनिर्वाचित सरकार क्या अपना कार्यकाल पूरा कर सकेगा? पिछले कुछ दिनों से महाराष्ट्र की राजनीति ने संपूर्ण देश का ध्यान अपनी ओर खींचा है। एकनाथ शिंदे साहब के नेतृत्व में शिवसेना के विद्रोह कर महाराष्ट्र में सत्ता परिवर्तन किया। उसमें भी महत्वपूर्ण बात है कि संख्या बल होने के बावजूद देवेंद्र जी फडणवीस साहब स्वयं मुख्यमंत्री न बनते हुए उन्होंने शिंदे साहब को मुख्यमंत्री बनने का अवसर दिया। अप्रत्याशित रूप से घटनाक्रम बदला और ग्रहों ने अपना कार्य किया। यह घटना सभी के लिए बड़ी आश्चर्यकारक थी, क्योंकि फडणवीस साहब ही मुख्यमंत्री होंगे ऐसा सभी लोग मान रहे थे। सभी को विश्वास था शिंदे साहब मुख्यमंत्री हो सकते हैं, ऐसा कहने वाले केवल हम ही थे। घटना के चार दिन पहले वैसा वीडियो बनाकर हमने हम हमारे मराठी चैनल पर डाला था। अर्थात मुझे राजनीति का कुछ नहीं आता, वह विश्लेषण मैंने शिंदे साहब की कुंडली से किया था, जो लगभग पूरा लागू हुआ। केवल शिंदे साहब ही नहीं तो फडणवीस साहब के संदर्भ में भी मैंने बताया था कि उन्होंने किंग न बनते हुए किंग मेकर बनना चाहिए, अर्थात मुख्यमंत्री पद का अवसर मिलने पर भी वे उसे न ले, क्योंकि आने वाले समय में उनके लिए उससे भी अधिक बड़े अवसर निर्माण होने वाले हैं। यह बात भी सत्य होकर ज्योतिष की महानता सभी तक पहुंची। उसके बाद ज्योतिष प्रेमी मुझे लगातार पूछ रहे थे कि क्या यह सरकार टिकेगा, यह सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगा, इसका विश्लेषण करें। इसीलिए आज का यह विषय लिया गया है। मैं पुनश्च आप सभी से कहना चाहती हूँ कि राजनीति से मेरा कोई संबंध नहीं है। आज जो कुछ विश्लेषण मैं करूँगी वह ज्योतिषीय दृष्टिकोण से होगा। ग्रहों के कारण बड़ा बदलाव होकर यह घटना हुई है, लेकिन ग्रह लगातार भ्रमण करते रहते हैं। परिणाम स्वरूप नवनिर्वाचित सरकार के लिए क्या आगे धोखा या समस्या हो सकती है?
तो हाँ, कुछ ग्रहों की स्थिति में पुनश्च बदलाव होने वाले हैं, उसी विषय पर आज हम वार्तालाप करेंगे। महत्वपूर्ण विषय है कि नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री एकनाथ जी खंड शिंदे साहब की कुंडली के ग्रह अत्यंत बलवान हुए हैं, इतने कि अप्रत्याशित रूप से जिन ग्रहों ने उन्हें सत्ता दी वे 2024 तक कार्यान्वित रहेंगे। अर्थात उन्हें 2024 तक का कार्यकाल प्राप्त हुआ है, ऐसा हम कह सकते हैं। लेकिन यह कार्यकाल सीधा सरल नहीं रहेगा। कई लोगों की कई अपेक्षाएं होती है, कई प्रश्न होते हैं, कई समस्याएं होती है, उन सभी का समाधान प्राप्त कर आगे चलते रहना होगा। यह करते समय अपने व्यक्तित्व में बदलाव करना उनके लिए आवश्यक रहेगा। लोगों के मन में स्थान बनाना पड़ेगा। ऐसा होने पर ही भविष्य में उनके साथ कुछ शुभ होने की संभावना है, अन्यथा जनवरी 2025 के बाद उनके लिए कठिन स्थिति रहेगी। एक बड़ी नकारात्मक ग्रह स्थिति उनके लिए निर्माण होगी। वर्तमान काल के ग्रह स्थिति का विचार करें तो कई मोर्चों पर, अर्थात एक और देवेंद्र फडणवीस साहब अपने कार्यशैली के अनुसार कार्य करेंगे। वे उपमुख्यमंत्री हैं, इसीलिए शिंदे साहब को उनके बराबरी से नहीं बल्कि उनसे भी अधिक कार्यक्षम रहना होगा, क्योंकि राजनीति का भले ही कितना भी अनुभव क्यों न हो, उनके कंधे पर अब बड़ी जिम्मेदारी आई है। उतनी ही सभी को उनसे अपेक्षाएं रहेगी। इसीलिए उस पद का सम्मान करते हुए उन्हें बड़ा कर्तृत्व करना होगा। दूसरी ओर जब हम उद्धव ठाकरे साहब और आदित्य जी ठाकरे साहब की कुंडलियों को देखते हैं तो वह दोनों जनवरी 2023 के बाद पुनश्च सकारात्मक प्रगति करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अर्थात आज भले ही अत्यंत विपरीत परिस्थिति है, लेकिन उसके बाद भी शिवसेना पुनश्च आकार लेने वाली है, जिस कारण जनवरी 2023 के बाद शिवसेना का बल बढ़ेगा। एक ऐसी भी संभावना है कि उद्धव ठाकरे साहब और एकनाथ शिंदे साहब दोनों पुनश्च एक साथ आने के योग है, लेकिन ऐसा होने के लिए शिंदे साहब को दो कदम पीछे जाना होगा, क्योंकि उनके कुंडली में चंद्रमा धनु राशि का है। ऐसे लोग अपने गुरुओं का बड़ा आदर करते हैं, इसीलिए उन्होंने अभी शिवसेना या उद्धव ठाकरे साहब के विरुद्ध सौम्य भूमिका ली है।
हो सकता है कि वे उनके जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं। विवाद को न बढ़ाते हुए शिवसेना पुनश्च एक हो और महाराष्ट्र में शिवसेना बीजेपी की सरकार हो, ऐसी उनकी इच्छा दिखाई दे रही है। परिवारवाद को भले ही नकारा जाए, लेकिन लोगों के मन में ठाकरे परिवार का जो स्थान है उसे नकारा नहीं जा सकता। स्वर्गीय बाला साहब जी ठाकरे जी ने लोगों के मन में एक दृढ़ स्थान बनाया हुआ है। इससे शिंदे साहब पूर्ण रूप से अवगत है, इसीलिए उन्हें संभल कर आगे चलना होगा। शिंदे साहब के संदर्भ में एक और चीज होते हुए दिखाई दे रही है। जिन विधायकों ने उन्हें अभी साथ दिया है, आगे उनमें कुछ उनके विरोध में जाने की संभावना है, जिस कारण क्या यह सरकार टिकेगा, इस सरकार का आगे क्या होगा, यह इस प्रश्न का महत्व बढ़ जाता है।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
वास्तव में कई लोगों ने विभिन्न माध्यमों द्वारा यह प्रश्न मुझे पूछा, तो हाँ, यह सरकार निश्चित रूप से टिकेगा। वे अपना कार्यकाल अवश्य पूर्ण करेंगे। उससे महाराष्ट्र की उन्नति भी होगी, क्योंकि महाराष्ट्र का के कुंडली का अध्ययन करें तो आने वाले तीन वर्ष महाराष्ट्र के लिए अत्यंत शुभ है। संक्षेप में आने वाले तीन वर्षों का विचार करें तो महाराष्ट्र में बड़े बदलाव होंगे। विशेष रूप से यह बदलाव आने वाले ढाई वर्ष में होंगे, क्योंकि जनवरी के बाद बड़े बदलाव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। वर्तमान काल में एकनाथ जी शिंदे साहब की कुंडली अत्यंत सकारात्मक है, जिस कारण उन्हें सत्ता मिली है। इस सत्ता में वे पूरा उपयोग कर सकते हैं, बड़ा कर्तृत्व कर सकते हैं। लेकिन कुंडलियों में सदैव दो चीज़ें मुख्य रूप से होती है, एक भाग्य और दूसरी चीज़ है कर्म। भाग्य की दृष्टि से विचार करें तो आज उनका भाग्य प्रबल है, लेकिन जनवरी 2025 से उन्हें राहु की महादशा में रवि की अंतर्दशा शुरू होगी। उस अनुसार कुंडली में इन दोनों की ग्रह स्थिति देखी जाए तो राहु मिथुन राशि में और रवि मकर राशि में विराजमान है, अर्थात दोनों में षडाष्टक योग है। रवि ग्रह शनि की राशि में अर्थात शत्रु की राशि में निर्बली हुआ है। रवि और राहु जब साथ आते हैं तो उन्हें ग्रहण दोष लगता है, उसका भी एक नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। साथ ही रवि इस कुंडली के लिए निर्बली है।
कुंडली के ग्रह स्थिति के कारण कई बार ऐसा भी होता है कि शुभ ग्रह अशुभ फल प्रदान करते हैं और अशुभ ग्रह शुभ फल प्रदान करते हैं। उनके गोचर के अनुसार बदलाव होते हैं। बदलाव होने पर परिस्थिति बदलती है। अर्थात अभी जब हम जनवरी 2025 बता रहे हैं, तब कभी-कभी ऐसा होता है कि एक दो महीने आगे पीछे हो सकते हैं, क्योंकि कुंडली का वास्तविक समय हमारे पास नहीं होता। हमारे पास जो तारीख होती है वह इंटरनेट की होती है। उसे सत्यापित करने के लिए हम प्रश्न कुंडली लगाते हैं और उस प्रश्न कुंडली के समय की खोज करते हैं, जिस कारण केवल 15-20 मिनट का भी अंतर हो तो एक दो महीने का अंतर आता है। जैसा हमने पिछले वर्ष अप्रैल में उद्धव जी ठाकरे साहब के कुंडली का विश्लेषण किया था, उसमें हमने कहा था कि मई महीने में सत्ता परिवर्तन होने की संभावना है, लेकिन प्रत्यक्ष घटना जून महीने में हुई। यह जो एक दो महीने का अंतर पड़ता है वह वास्तविक जन्म समय उपलब्ध न होने के कारण पड़ता है। उस वीडियो को सुनने के बाद आपको पता चलेगा कि हमने मई महीने में सत्ता के लिए धोखा कहा था, लेकिन प्रत्यक्ष घटना जून में हुई, क्योंकि हमारे पास वास्तविक समय उपलब्ध नहीं था। ऐसी स्थिति में प्रश्न कुंडली हमें जो मार्ग दिखाती है उससे हम सत्य स्थिति तक पहुंचते हैं। अभी जनवरी 2025 में शिंदे साहब को राहु की महादशा में रवि की अंतर्दशा शुरू होगी। इस स्थिति के कारण ग्रहण योग निर्माण होगा, उसका दुष्प्रभाव निश्चित रूप से हो सकता है। यह भले ही सत्य हो, लेकिन जैसा मैंने पहले भी कहा कि कुंडली दो पद्धतियों से कार्य करती है, एक है भाग्य और दूसरी पद्धति है कर्म। आज उनका भाग्य प्रबल है। धनु राशि के स्वामी गुरु महाराज अपनी दूसरी स्वराशि अर्थात मीन राशि में विराजमान है। इस प्रबल भाग्य के काल में वे जो कर्म करेंगे उस कर्म का उनके भविष्य पर परिणाम होगा। इसीलिए शिंदे साहब ने अभी उचित दिशा में मार्गक्रमण किया तो भविष्य में उन्हें कई बड़े अवसर प्राप्त हो सकते हैं। लेकिन अभी उचित दिशा में चलना, उचित निर्णय लेना उनके लिए आवश्यक है। प्राकृतिक कुंडली में धर्म स्थान में धनु राशि आती है। धर्म क्या होता है? तो अपने कर्म को उचित पद्धति से करना ही धर्म होता है।
अभी उनके पक्ष का जो ध्येय है, फिर उसमें हिंदुत्ववाद हो, समाज कारक को उस प्राथमिकता हो, उस अनुसार कार्य करना उनके लिए आवश्यक है। सभी को साथ लेकर चलना और राज्य का विकास करना यह उनका धर्म है। इस धर्म के अनुसार वे जब कार्य करेंगे तब कर्म स्थान के अधिपति शनि महाराज लाभ स्थान में जाकर उन्हें लाभ प्रदान करने के लिए बाध्य होंगे। कुल मिलाकर अगले ढाई वर्ष उनके लिए सत्ता और स्थैर्य दोनों ही दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ढाई वर्ष के बाद एक बड़ा स्थैर्य उनके लिए निर्माण हो सकता है। इस स्थैर्य की अवधि में प्रथम छह महीने उनके लिए अत्यंत संघर्ष के रहेंगे। इस संघर्ष का सामना वे कैसे करते हैं, इस पर उनके आगे का आने वाला भविष्य निर्भर करता है। शिंदे फडणवीस सरकार टिकेगा, यह समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। आज हम यही रुकते हैं। अगले भाग में ज्योतिष के नवीनतम विषय के साथ पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।